एपिसोड शुरू होता है और वॉल्टर बड़ी तेज़ी से उसकी वैन चला रहा होता है। बैकग्राउंड में हमें पुलिस सायरन सुनाई देता है। उसके वैन में Jesse और और कोई होता है। स्पीडिंग की वजह से गाड़ी आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है और रास्ते के नीचे गड्ढे से टकरा जाती है। वॉल्टर फिर अपना वीडियो रिकॉर्डर और गन निकालता है। बाहर निकल के वो अपनी वाइफ और बच्चे के लिए मैसेज रिकॉर्ड करता है। उसे लगता है कि अब वो बस्ट होने वाला है और इसके लिए वो अपने बेटे और वाइफ को एक मैसेज देना चाहता है। मैसेज रिकॉर्ड करके वो रोड पे आकर गन को रोड की तरफ पॉइंट करता है। सायरन की आवाज़ कंटिन्यूसली बढ़ती जाती है और यहाँ कैमरा स्टॉप होता है। इसके बाद शो के क्रेडिट्स रोल होते हैं और story three weeks earlier start होती है। अर्ली मॉर्निंग वॉल्टर उठ जाता है और कुछ वर्कआउट करता है। उस समय उसे खांसी आती है। हमें उसके बाद मॉर्निंग ब्रेकफास्ट करते हुए वॉल्टर की फैमिली दिखाई देती है। वॉल्टर, वॉल्टर की बीवी स्काइलर और उसका बेटा वॉल्टर जूनियर। स्काइलर जल्दी घर आने को बोलती है क्योंकि आज वॉल्टर का बर्थडे होता है। फेमिलियर फैमिली कन्वर्सेशन जो मदर और फादर और सन के बीच होती है वो हमें दिखने को मिलती है। नेक्स्ट सीन में वॉल्टर स्कूल को ड्राइव करता है और स्कूल के हैंडीकैप पार्किंग में कार पार्क करता है क्योंकि उसका बेटा वॉल्टर जूनियर क्लचेस के साथ चलता है। वॉल्टर स्कूल chemistry teacher होता है। वो बहुत ही ब्रिलियंट टीचर है क्योंकि जो जिस समय वो टीचिंग करता है उस सीन से हमें पता चलता है। क्लासरूम में उसे एक बच्चा बदतमीजी से पेश आता है पर वो उसे पोलाइटली अपने सीट पर बैठने को बोलता है। एक सीन में वॉल्टर हमें स्टाफ रूम में अकेले ही लंच करता हुआ दिखता है। वॉल्टर स्कूल में टीचिंग के बाद कार वॉश में भी काम करता है। वो वहाँ कैश काउंटर संभालता है पर उसके बॉस उसे उस दिन कार वॉश करने के लिए बोलता है क्योंकि एक एम्प्लॉय नहीं आता। वॉल्टर जब कार क्लीन कर रहा होता है तब वहाँ वही क्लासरूम का बच्चा आ जाता है और उसकी इमेज ले लेता है और उसका मजाक उड़ाता है। वॉल्टर जब घर आता है तब उसकी वाइफ ने उसके लिए सरप्राइज पार्टी प्लान की रहती है। वहाँ स्काइलर की सिस्टर मरी और सिस्टर का हस्बैंड हैंक आया हुआ रहता है। हैंक डीए रहता है, ड्रग इन्फोर्समेंट एडमिनिस्ट्रेशन में वो रहता है और वो अपने लेटेस्ट रेड के बारे में सबको बताता है और वो टीवी पे भी आता है। टीवी पे वॉल्टर ने रेड का साइज क्या था तो वो देख के वॉल्टर हैरान रह जाता है। 700 के डॉलर्स वॉल्टर देखता है उस रेड में। हैंक उसे बोलता है कि ये कैश नॉर्मल है ड्रग्स में। हैंक नेक्स्ट रेड में भी उसे इनवाइट करता है। वॉल्टर के बर्थडे पर भी उसे अटेंशन नहीं मिलती क्योंकि सब अटेंशन हैंक ले जाता है। वॉल्टर फिर बेड पर स्काइलर के पास आ जाता है। स्काइलर उसे पूछती है कि वो कब रूम पेंट करने वाला है। ये रूम पेंट आने वाले बच्चे के लिए करना होता है। वॉल्टर का बर्थडे होता है इसलिए स्काइलर उसे सेटिस्फाई कर देती है। Next day Walter car wash में काम करते हुए खांसी आकर और चक्कर आकर गिर जाता है। वॉल्टर के लिए एम्बुलेंस बुलाई जाती है। एम्बुलेंस में जब डॉक्टर उसे चेक करता है तो उसे कुछ सीरियस लगता है, तो सीरीज ऑफ टेस्ट उस पर की जाती है। और नेक्स्ट सीन में वॉल्टर हमें डॉक्टर के साथ बैठा हुआ दिखता है। उसके रिजल्ट आ चुके होते हैं और डायग्नोस्ड हो जाता है कि उसको लंग cancer है। वॉल्टर शॉक में ही होता है, पर वॉल्टर को सब समझ में आता है कि वो नॉन ऑपरेबल लंग cancer उसे है और वो कीमो के बाद भी कुछ ही साल जिंदा रहेगा। वॉल्टर घर आ जाता है, पर फिर भी अपने वाइफ को कुछ नहीं बोलता। जब वो का, कार काउंटर पे होता है तब उसका बॉस उसे फिर से बोलता है कि उसे क्लीन अप आज करना पड़ेगा। तो वो गुस्सा हो जाता है और जॉब छोड़ के चला जाता है। वॉल्टर बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड हो जाता है क्योंकि उसकी लाइफ अब फन नहीं रहती। तो वो हैंक को कॉल करता है और बोलता है कि उसे रेड पर जाना है ड्रग के। तो वॉल्टर हैंक के साथ ड्रग रेड पर आता है और वो सब एक गाड़ी में बैठे हुए रहते हैं। फिर डिस्कशन होती है कि जो ड्रग की लैब चला रहे थे उसमें से एक का नाम कैप्टन कुक है। इस बात पर बेट लगती है दोनों डीईए ऑफिसर्स की। रेड रेड सक्सेसफुल होती है और उसमें एक सस्पेक्ट पकड़ा जाता है। हैंक को भी chemistry की लैब वहाँ देखनी होती है। उसको जानना होता है कि एक्चुअल में ये कैसे ड्रग्स बनाते हैं, to be more specific meth ये कैसे बनाते हैं। तो वो हैंक से पूछता है। हैंक उसे बताता है कि हम पहले जाते हैं और कुछ चेक करके आते हैं, उसके बाद तुम आना। तभी साइड की खिड़की से वो देखता है उसका ओल्ड स्टूडेंट jesse pinkman जो बालकनी से कूदता है। वॉल्टर अपनी गाड़ी से बाहर निकलता है और जेसी को डीईए से भागते हुए देखता है। उसकी गाड़ी पर कैप्टन लिखा हुआ रहता है। इसे उसे पता चल जाता है कि जेसी ड्रग्स में इन्वॉल्व है। वॉल्टर सरप्राइज्ड हो जाता है कि जेसी ये सब कर रहा है, ड्रग्स बना रहा है और उसको सेल कर रहा है। तो वॉल्टर स्कूल्स रिकॉर्ड्स से जेसी का पता ढूंढता है। उसके आंट के हाउस पर वॉल्टर जाके देखता है, वह उसे जेसी मिलता है। वॉल्टर उसको इंटरोगेट करना स्टार्ट करता है, पर जेसी डिनाई करता है कि वो कुछ ऐसा कर नहीं रहा। उसके बाद वो कैप्टन कुक के बारे में बताता है और उसके नंबर प्लेट को ऊपर करता है। जेसी उसकी कोई बात सुनने में इंटरेस्टेड नहीं रहता। तो वॉल्टर बताता है कि उसका पार्टनर अब जेल में जाएगा और वो अभी उसका ऑपरेशन एक सही तरीके से रन नहीं कर पाएगा, इसके लिए वो पार्टनर अप करना चाहता है। वो बोलता है कि मुझे chemistry बताए और तुम्हें बिजनेस, तो हम मिलकर ये बिजनेस करेंगे। जेसी उसको सीरियसली नहीं लेता, तब वो उसको बताता है अगर तुम डील को हाँ बोलोगे तो ठीक है, नहीं तो मैं तुम्हें डीए को सौंप दूंगा। नेक्स्ट हमें दिखती है स्काइलर और मरी के बीच में कन्वर्सेशन। मरी उससे पूछ रही है कि तुम्हारा नॉवेल लिखना कैसे चल रहा है, तो स्काइलर उसे बताती है कि आ, ये एक नॉवेल नहीं है तो वे शॉर्ट स्टोरीज लिख रही हूँ। वो कुछ ओल्ड चीज़ें बेचने के लिए पैक कर रहे होते हैं और वो वॉल्टर के बारे में भी पूछते हैं कि वॉल्टर के साथ क्या चल रहा है, वो ज़रा ऑफ लग रहा है। तो स्काइलर उसे बताती है कि एक सिर्फ एक मिड लाइफ क्राइसिस हो सकते हैं। वॉल्टर उसके स्कूल से सब chemistry के इक्विपमेंट्स उठा लेता है क्योंकि अब उसे मैथ कुक करना है। वो सब इक्विपमेंट्स लेके वो डायरेक्टली जेसी के घर आता है। जैसे उसे बोलता है कि इस सब की क्या ज़रूरत है, हम एक ही फ्लास्क में यूज़ कर लेंगे। तो वो बोलता है कि एक साइंटिफिक तरीके से हम इसे बनाने वाले हैं, इसकी क्वालिटी हम इंश्योर करेंगे और जो एडवर्टाइज करेंगे वही बेचेंगे, कुछ भी गार्बेज नहीं बेचेंगे।
जैसे कि मैथ को वो एक गार्जे गार्बेज बताता है। Jesse और वो सब इक्विपमेंट्स उसके घर में रखते हैं, पर Jesse उसे बताता है कि हम घर में ये कर नहीं सकते क्योंकि बहुत सारे कुत्ते डीईए ने छोड़ कर रखे हैं और वो सूंघ लेते हैं उस फ्यूम्स को, तो उन्हें एक आरवी रेंट करनी पड़ेगी। Jesse बताता है कि उसकी फ्रेंड के पास एक आरवी है और वो रेंट कर सकते हैं या बाय कर सकते हैं। नेक्स्ट वॉल्टर अपने सारे पैसे बैंक से निकाल लेता है और Jesse को देता है। Jesse बोलता है पूरे नहीं है, पर वो नेगोशिएट करने को बोलता है। Jesse उसको पूछता है कि वो ये सब क्यों कर रहा है, तुम तो बहुत वैल्यू वाले थे। बहुत पूछने के बाद वॉल्टर उसे बताता है कि वो अब जाग गया है। नेक्स्ट सीन है वॉल्टर जूनियर की शॉपिंग का। पैंट्स की शॉपिंग वो कर रहा होता है, पर उसके पैंट्स को ऊपर लेने के लिए उसको हेल्प लगती है उसके डैड की, क्योंकि वो हैंडीकैप्ड होता है। तो जब वो बाहर निकलता है तब कुछ बुली लड़के उसका मजाक उड़ाते हैं। इससे वॉल्टर और स्काइलर को भी बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। वॉल्टर बोलता है कि चुप रहो, मैं आता हूँ, और वो वहाँ से बाहर निकल जाता है। पर वो लड़के कंटिन्यूसली वॉल्टर जूनियर का मजाक उड़ाते ही रहते हैं। तो जब स्काइलर उनके पास जाने को लगती है तब वॉल्टर एंट्री से आता है, जो बिग बुली रहता है उसको बहुत बुरी तरह से हर्ट कर देता है और फिर वो लड़के वहां से चले जाते हैं। ये सीन वॉल्टर के राउडी बनने के फर्स्ट सीन है। पहले सीन में हमने अभी देखा कि वो बताता है कि मैं अब जाग गया हूँ। सीन में उसे कॉन्फिडेंस आता है, उसे अलाइव महसूस होता है, उसे मज़ा आने लगता है लाइफ का। नेक्स्ट सीन में हमें वॉल्टर और Jesse डेजर्ट में दिखाई देती है, जहां उन्हें कोई देख नहीं सकता या स्मोक का भी कोई नोटिस नहीं करेगा। आरवी में वो सब सेटअप बना लेते हैं। वॉल्टर अपने सब कपड़े निकालता है और सिर्फ अंडरवेयर में कुक करना चाहता है, क्योंकि उसे मेथ की तरह स्मेल नहीं करना, उस केमिकल का स्मेल उसे अपने कपड़े पर नहीं चाहिए। Jesse अपने वीडियो कैमरे से उसे शूट करने लगता है जब वो कुक कर रहा होता है, तो वॉल्टर उससे वो कैमरा ले लेता है। यही कैमरा हमें एपिसोड के फर्स्ट में दिखाई दिया था। वॉल्टर पूरे साइंटिफिक तरीके से मेथ बनाता है और उसको ब्रेक करने के बाद Jesse को दिखाता है। Jesse वॉल्टर को बताता है कि अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है, ये क्रिस्टल में बन रहा है और क्रिस्टल बहुत बड़े बड़े हैं, इसलिए बहुत डिमांड में रहने वाला है। और इसको सेल करने के लिए उसे पता है कि इसे किसको सेल करना है, उससे वो मिलने जाने वाला है। अब Jesse उसका क्रिस्टल मेथ लेकर एक नए ड्रग डीलर के पास जाता है। ये ड्रग डीलर उसके प्रीवियस पार्टनर का भाई होता है, को टेस्ट करने को बोलता है। उस ड्रग डीलर को शक होता है कि Jesse ने ही उसके ब्रदर को फ्रेम किया हुआ है। Jesse उससे इनकार कर देता है। ब्रदर यानी कि Jesse का प्रीवियस पार्टनर की बेल हो चुकी रहती है, तो वो ऊपर के कमरे में होता है और वो नीचे आ जाता है। तभी वो प्रीवियस ड्रग डीलर उस पर मन रखता है और बताता है कि ये तुमने कहाँ से कुक किया है। फिर Jesse उस ड्रग डीलर को और उसके ब्रदर को लेके लैब तक ले आता है, उस वैन तक ले आता है। जब Jesse का पुराना पार्टनर वॉल्टर को देखता है तो वो उसे पहचान लेता है ड्रग रेड से। उसे पता होता है कि ये डी के साथ था, तो वो Jesse को भी लेटा देते हैं ज़मीन पर। वो जो ड्रग डीलर होता है तो वॉल्टर को मारने वाला होता है। तभी वॉल्टर उसे बताता है, अगर तुम्हें इसी तरह का क्रिस्टल मेथ कुक करना है तो मैं तुम्हें मेरी रेसिपी बता सकता हूँ। तो वॉल्टर उसे अपने वैन में ले जाता है। जब ड्रग डीलर वैन में आ जाता है तो उसका ब्रदर भी वो देखने के लिए आ जाता है। तभी वॉल्टर एक एक्सप्लोजिव रिएक्शन करता है जिसके गैस पॉइजनस होता है। उस पॉइजनस गैस से लोग मर भी सकते हैं। तो वॉल्टर वो रिएक्शन करके वैन से बाहर आ जाता है और वैन को लॉक कर देता है। बीच में कि ये दो ड्रग डीलर और उसका भाई दोनों घायल हो जाते हैं। ड्रग डीलर का भाई पहले सिगरेट पी रहा होता है और उसका सिगरेट वो वही फेंक देता है। इससे गाड़ी के पीछे आग लग जाती है और उसके बहुत ज़्यादा स्मोक होने लगता है। वॉल्टर उस स्मोक को बुझाने का ट्राई करता है पर वो बुझा नहीं पाता और बहुत सारी फ्लेम्स वहाँ से आती है। तो वॉल्टर वहाँ से गाड़ी लेके भागता है। अब हम फिर से सीरीज़ के फर्स्ट सीन पे आते हैं। वही गाड़ी वॉल्टर चला रहा होता है, वो गड्ढे में गिर जाती है। तो वो मैसेज रिकॉर्ड करता है अपने बीवी और बच्चे के लिए। उसे लगता है अब वो बस्ट होने वाला है और वो गन पॉइंट करता है रोड की तरफ। फिर उसके बाद वो अपने ही जान लेने की कोशिश करता है, पर सेफ्टी ऑफ होने के कारण वो गन नहीं चल पाती। और जब वो सेफ्टी ऑफ करता है तो बुलेट कहीं और ही चल जाती है। उसका करेज नहीं होता खुद को मारने का। जब थोड़ी देर बाद वो साइलेंस बहुत ही पास आ जाते हैं तो उसे पता चलता है कि ये फायर ब्रिगेड था, ये कोई पुलिस नहीं आ रही। वो चैन की सांस लेता है। फायर ब्रिगेड जाने के बाद Jesse होश में आता है और उससे पूछता है कि उन दोनों को क्या हुआ। वो बोलता है कि वो अब मर चुके हैं, क्योंकि उसने जो केमिकल क्रिएट किया था उसकी एक सांस ली तो भी लोग मर जाते हैं। नेक्स्ट सीन में हमें वॉल्टर ड्रायर से बहुत सारे पैसे निकालता हुआ दिखता है। ये सब होने के बाद वो जब बेड पे आता है तो स्काइलर उससे पूछती है कि तुम बहुत ही कम मुझसे बोलने लगे हो और क्या क्या चल रहा है। उसको पता चल जाता है कुछ तो गड़बड़ है। स्काइलर उससे बोलती है कि मुझे तुम ऐसे चुप नहीं कर सकते। तो वॉल्टर उस पर कुछ नहीं बोलता और डायरेक्टली उसे किस करता है। After that they make love. इस तरह से एपिसोड ख़त्म हो जाता है। इसके पहले बर्थडे सीन में वो पेनिट्रेशन सेक्स नहीं करते क्योंकि स्काइलर प्रेग्नेंट होती है, पर इस सीन में वो डायरेक्टली सेक्स करते हुए हमें दिखाया गया है क्योंकि वो अब ही डजेंट केयर एनी मोर, क्योंकि उसे अब फ़र्क नहीं पड़ता कि क्या होगा। इस पूरे एपिसोड में हमें वॉल्टर का ट्रांजिशन दिखाया गया है कि एक डरा हुआ आदमी और उसके बाद उसकी सेल्फ वर्थ उसे पता चल गई है और उसका एक ट्रांजिशन एक कॉन्फिडेंट मैन में हो चुका है। जैसा वॉल्टर ही बोलता है कि वो जाग गया है, उसे अब ज़िंदा महसूस हो रहा है। एपिसोड टू का फर्स्ट सीन ये प्रीवियस एपिसोड के सीन से ही स्टार्ट होता है। वॉल्टर बेड से उठता है और ज़रा फैशन हो जाता है। उसके बाद ट्वेंटी आवर्स पहले क्या हुआ था, वहाँ से स्टोरी फिर से स्टार्ट होती है। जो कार डिच में गई थी उसे बाहर वो निकालते हैं। टो ट्रक वाले को पैसे भी वो उस ड्रग डीलर के ही देती थी, जो पैसे अब गीले हो चुके हैं। वही गीले पैसे फर्स्ट एपिसोड के एंडिंग में हमें ड्रायर में सूखते हुए दिखे थे। वॉल्टर Jesse को बोलता है, अभी आरवी हम तुम्हारे घर लगाएंगे और इस मेस को साफ करेंगे, उसके बाद हम हमारे सेपरेट रास्ते पर चले जाएंगे। उन दोनों को डाउट होता है कि आरवी स्टार्ट होगी या नहीं। आरवी स्टार्ट तो हो जाती है पर पीछे से कुछ आवाज़ आ जाता है। वो जब देखते हैं तो उन्हें पता चलता है कि वो ड्रग डीलर अभी भी जिंदा है। और एक लॉन्ग शॉट में हमें दिखता है कि Jesse का मास्क वहाँ डेजर्ट में ही पड़ा हुआ है। अब हम फिर से प्रेजेंट में आ जाते हैं। जब मैंने बोला था कि वॉल्टर बेड से उठने के बाद फ्रेश होता है तो वही वो सो जाता है। उसके बाद वो ब्रेकफास्ट के लिए जब आता है तो कन्वर्सेशन ज़रा ऑकवर्ड हो जाती है। वॉल्टर जूनियर को लगता है कुछ ऑफ है, पर तभी Jesse का कॉल आ जाता है। Jesse एक सेल्स रिप्रेजेंटेटिव होने का ढोंग करता है। वॉइस मैसेज पर जाने के से पहले ही वॉल्टर जाकर कॉल को रिसीव कर लेता है। जैसे उसको बताता है कि ड्रग डीलर अभी भी जिंदा है, वैन में अभी भी उसका साउंड आ रहा है। स्काइलर को ये थोड़ा सा सस्पिशियस लगता है वो कॉल, इसलिए कॉल बंद होने के बाद जब वॉल्टर घर से बाहर निकल जाता है तो स्काइलर फिर से रिडायल करती है और Jesse का अटपटा सा मैसेज, वॉइस कॉल का मैसेज वो सुन लेती है और उसे पता चल जाता है कि वॉल्टर कुछ झूठ बोल रहा था। नेक्स्ट सीन में वॉल्टर बच्चों को कायरलिटी के बारे में बता रहा होता है। कायरलिटी मतलब एक ही सेम एलिमेंट्स के अगर पोजीशन चेंज कर दो तो वो बदल जाता है, उसका नेचर बदल जाता है। ये सीन रिप्रेजेंट करता है वॉल्टर के चेंज को। जब उसे cancer नहीं हुआ था तो उसकी पोजीशन अलग थी, उसके लाइफ का पर्सपेक्टिव अलग था। जब उसे पता चला कि वो उसे cancer है, तब उसके बाद उसके लाइफ ने एक वायलेंट रूप ले लिया है। वो अपने लेक्चर में ये भी बताता है कि पूरे ऑपोजिट इफेक्ट्स आ सकते हैं सेम एलिमेंट्स से। यही ऑपोजिट इफेक्ट्स हमें अभी वॉल्टर में दिखाई दे रहे हैं। वॉल्टर अपने स्कूल से थोड़ा सा एच सी एल चुरा लेता है। जब Jesse अपने घर में होता है और जख्मों पर थोड़ा सा मेकअप लगा रहा होता है तभी उसे कुछ आवाज़ आती है। जब वह वैन में देखने जाता है तो उसे ब्लाइंड फोल्ड दिखती है जो निकाली हुई होती है। इसका मतलब जब वो चेक करता है तो उसे मालूम होता है कि ड्रग डीलर यहाँ से भाग चुका है। पर वॉल्टर भी Jesse की घर पहुंच रहा हुआ होता है। तब जब रास्ते में वॉल्टर को ये ड्रग डीलर दिखाई देता है, ज़ोंबी जैसे वो चल रहा होता है। जब वॉल्टर गाड़ी घुमाता है और उससे बात करने की कोशिश करता है तो वो भागने लगता है और पेड़ से टकरा जाता है और वही बेहोश हो जाता है। यहाँ स्काइलर का डाउट अभी भी गया नहीं है, तो इसलिए वो कॉल ट्रेस करने में लग जाती है। जब वो नंबर बैक ट्रेस करती है तो जेसी का नाम और उसका पता उसको मिल जाता है। उसके बाद जब वो जेसी की वेबसाइट पर जाती है, बहुत ही अटपटी वेबसाइट, तो उसके वेबसाइट के नीचे उसके एजुकेशन में वॉल्टर जिस स्कूल में पढ़ाता है उस स्कूल का नाम लिखा हुआ होता है। इससे उसे पता चल जाता है कि उसके किसी वॉल्टर के किसी स्टूडेंट का उसे फ़ोन आया था। वॉल्टर और जेसी वॉल्टर की गाड़ी से ड्रग डीलर को निकाल कर अपने बेसमेंट में, जेसी के बेसमेंट में उसे छिपा देते हैं। जब वो ऊपर आते हैं तो वॉल्टर जेसी से पूछता है कि जो डेड बॉडी वैन में है वो सच में डेड है क्या? तो जेसी बोलता है कि वो श्योर नहीं है, पर उसे तो डेड ही लग रही होती है। नेक्स्ट वॉल्टर ड्रग डीलर के बारे में पूछता है तो जेसी उसे कहता है कि इसका नाम क्रेजी एट है, ये किसी स्ट्रीट में ड्रग डील नहीं करता, तो ये सबका बॉस है और ये डिस्ट्रीब्यूशन लेवल पर काम करता है। तो वॉल्टर उसे बोलता है कि ये एक बिजनेसमैन है, तो क्या ये कोई भी डील करने को राज़ी होगा? तो जेसी उसे बोलता है कि अगर हमने उसे छोड़ दिया तो हमारी पूरी फैमिली को मार देगा। तो ये दो प्रॉब्लम उनके सामने होती है, क्रेजी एट का क्या करे और क्रेजी एट के कज़न का क्या करे। वॉल्टर जेसी को बताता है अगर हमें डेड बॉडी को ठिकाने लगाना है तो हमें एसिड में उसे मेल्ट कर देना चाहिए, यही हमारा बेस्ट ऑप्शन होगा। जेसी उसे बताता है कि मुझे डेड बॉडी से कोई डील नहीं करनी, पर क्रेजी एट बेसमेंट में आवाज़ कर रहा होता है तो क्रेजी एट को बांध भी देना पड़ता है। तो जेसी अपने मोटरसाइकिल का जो लॉक होता है उससे क्रेजी एट को लॉक कर देता है। वॉल्टर बताता है कि अब ये दो सिचुएशन है तो हम हेड्स या टेल्स कर लेते हैं। जेसी कहता है कि वो डेड बॉडी को ठिकाने लगा देगा, पर उसे क्रेजी एट को मारने का उससे काम नहीं होगा। जेसी टॉस जीतता है। अब जेसी एक कंटेनर बाय करने जाता है जिसमें उसे बॉडी मेल्ट करनी होती है। वो वॉल्टर को कॉल करके पूछता है कि कौन सा कंटेनर लेना है, लेना है। तो वॉल्टर बताता है कि पॉलीइथिलीन। जब वो वॉल्टर से फिर वो वॉल्टर से पूछता है कि मुझे ज़रा कमज़ोर लग रहा है, ये एसिड में नहीं टिक पाएगा। वॉल्टर उसे कहता है कि तुम्हें केमिस्ट्री के बारे में कुछ भी नहीं पता। फिर उसके बाद जेसी एक कंटेनर उठा लेता है और एक कोने में जाकर उसमें बैठने की कोशिश करता है, देखता है कि डेड बॉडी फिट होगी भी या नहीं। बहुत ही फनी सीन है ये। जेसी वॉल्टर को पूछता है कि उसने क्रेजी एट सिचुएशन को हैंडल किया या नहीं। वॉल्टर उसको बोलता है कि वो ढूंढ रहा है इसका सोल्यूशन। वॉल्टर ब्रेनस्टॉर्मिंग करता रहता है कि कैसे उसे क्रेजी एट को मारना है। तभी उसे आइडिया आता है कि प्लास्टिक के बैग से इसका दम घोटकर हम इसे मार सकते हैं। जब वो उसे मारने जाता है तो क्रेजी एट जगा हुआ होता है और उससे बातें करने लगता है। तभी वॉल्टर डर जाता है और ऊपर चला जाता है। क्रेजी एट उसे बोलता है कि उसे प्यास लगी है, तो इसलिए वो फ्रिज खोलता है और उसके लिए कुछ खाना लाता है और वो सब सप्लाईज क्रेजी एट को दे देता है। उसको टॉयलेट पेपर, खाना, पानी, इवन हैंड वॉश भी उसे देता है। ऊपर जाकर उसे जेसी का वीड मिलता है और वो कुछ स्मोक करने लग जाता है। इसे हमें पता चलता है कि क्रेजी एट की सिचुएशन को उसने ज़रा पोस्टपोन कर दिया है। तब जेसी घर आता है। घर आकर पूछता है कि उसने क्रेजी एट को मारा है नहीं। क्रेजी एट के खांसने का आवाज़ आता है और वॉल्टर उसे बताता है कि मैं ये कल कर दूंगा। जेसी को भी बहुत बड़ा कंटेनर नहीं मिलता जिसमें वो डेड बॉडी को मेल्ट कर सके। नेक्स्ट सीन आता है स्काइलर की सोनोग्राफी। डॉक्टर उनसे पूछती है कि आपको जेंडर पता करना है, तो वो दोनों हाँ बोलते हैं और वॉल्टर को पता चलता है कि एक गर्ल होने वाली है। वो खुश होता है पर वो बाद में दुखी हो जाता है क्योंकि वो अपनी बेटी को बड़ा होता नहीं देख सकता। तभी स्काइलर उससे पूछती है कि ये जेसी कौन है। वॉल्टर उससे बताता है कि वो कोई भी नहीं है। स्काइलर उससे पूछती है कि उसके वेबसाइट पर तुम्हारे स्कूल का नाम था, क्या ये तुम्हारा पुराना स्टूडेंट था? वो एक ड्रग एडिक्ट की तरह लग रहा है। तो वॉल्टर उसे बड़े इंटेलिजेंटली बताता है कि ये मुझे मैरिजुआना सेल करता है, मुझे ये अच्छा लगने लगा है थोड़ा थोड़ा। वो उसे फर्दर बताता है कि मैं मुझ जैसा महसूस नहीं कर रहा, पर मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ और ये चेंज नहीं होने वाला। तो मुझे सिर्फ ये चाहिए कि तुम अभी मुझे मेरे हाल पर छोड़ दो। इस तरह से वॉल्टर उसे झूठ बोलकर अपने आप को सेव कर लेता है। जेसी अपना करेज गैदर करके बॉडी को वैन से बाहर निकालता है और वो अपने घर में लेने ले जाने ही वाला होता है। तभी स्काइलर उसके घर पर आ जाती है। स्काइलर को देखकर उसकी फट जाती है और वो स्काइलर को वही दरवाजे पर रोक लेता है। स्काइलर उसे धमकाती है अगर उसने वॉल्टर को मैरिजुआना बेचना बंद नहीं किया तो वो अपने सिस्टर के हस्बैंड को कंप्लेंट कर देगी, क्योंकि वो डीईए है, यानी कि हैंक को वो कंप्लेंट कर देगी। और वो उसको ये भी बताते जाती है कि उसे अपना प्रोफेशन चेंज कर लेना चाहिए। breaking bad की यही खासियत है, ये बहुत बार सरकास्टिक, फनी, डार्क कॉमेडी की तरह लगता है, बस सब इसमें ग्रेट है, डायलॉग, कैरेक्टर्स, बहुत सारी चीज़ें। स्काइलर के घर जाने के बाद जेसी बॉडी को लेके सेकंड फ्लोर पर उसके बाथ टब में डाल देता है और बाथ टब में ही वो एच सी एल पूरा एम्प्टी कर देता है। वो नीचे आके बैठता है और जब वॉल्टर घर पर आता है तो उनमें थोड़ा सा आर्ग्यूमेंट होता है कि क्यों उसने अपनी वाइफ को बताया कि वो उसे मैरिजुआना सेल कर रहा है। वॉल्टर उसे बताता है कि ये थोड़ा सा कन्वीनियंट था, इसलिए उसने बताया था। जेसी बोलता है कि मैंने डेड बॉडी की सिचुएशन को संभाल लिया है, पर बेसमेंट में क्रेजी एट को अभी भी तुमने नहीं मारा। तो वॉल्टर हैरान हो जाता है और उसे बाथ टब के बारे में पूछता है। जब वो उसे देख जब वो बाथ टब देखने जा रहा होता है तभी एच सी एल बाथ टब के साथ पूरी सीलिंग को भी मेल्ट कर देता है और पूरे डेड बॉडी के बॉडी ऑर्गन्स फ्लोर पे पड़ जाते हैं। ये सीन यही ख़त्म होता है और नेक्स्ट सीन में जो Jesse का मास्क डेजर्ट में गिर गया था वो मास्क दो बच्चों को खेलते खेलते मिल जाता है और बच्ची उस मास्क को पहन लेती है। यही ये एपिसोड ख़त्म हो जाता है। एपिसोड थ्री स्टार्ट होता है और वॉल्टर और Jesse डेड बॉडी के जो रिमेन्स होते हैं वो साफ कर रहे होते हैं। इसका अल्टरनेटिव सीन आता है जो वॉल्टर की माइंड स्टेट बताता है, उसका माइंड थॉट हमें इस सीन में दिखाई देता है। ये सीन होता है वॉल्टर के कॉलेज डेज का। वो ब्लैक बोर्ड पर बॉडी के जो केमिकल्स होते हैं उसको वो मेजर कर रहा होता है। बॉडी में इतना परसेंट आयरन, उतना परसेंट कैल्शियम, तो ये सब चीज़ें वो कैलकुलेट कर रहा होता है उसके क्लासमेट के साथ। सबकी एडिशन करने के बाद 0.1% अनकैलकुलेटेड उसे मिलता है। तो इसके बारे में वो अपने क्लासमेट को बताता है कि बॉडी में सिर्फ इतना ही नहीं हो सकता, इसके बाद भी बॉडी में कुछ होना चाहिए। तो इस सीन हमें इम्प्लाई करता है कि वो ह्यूमन सोल के बारे में बात कर रहा होता है, यही उसके दिमाग में चल रहा होता है। अब जो उसे क्रेजी एट को मारना है तो जो मॉरल कॉन्फ्लिक्ट से उसे गुजरना पड़ता है, तो ये सीन उसी को रिप्रेजेंट कर। ब्लड में मिक्स हुआ होता है जो एसिड, तो वो टपक के बेसमेंट तक आ जाता है। क्रेजी एट को पता चल जाता है कि आपका अब उसका अंत नियर है। नेक्स्ट सीन मरी और स्काइलर के बीच की एक कन्वर्सेशन। स्काइलर पता करना चाहती है कि वॉल्टर के साथ आखिर हो क्या रहा है। उसके मन में एक कॉन्फ्लिक्ट ही चलती रहती है। इस सीन में स्काइलर रूम पेंट कर रही होती, जो रूम एपिसोड वन में वो वॉल्टर को बताती है पेंट करने। उसे लगता है कि मैरिजुआना वॉल्टर ले रहा है इस इसलिए वो ऐसा बिहेव कर रहा होगा, ज़रा ऑफ बिहेव कर रहा होगा। तो मरी से भी पूछती है कि तुमने भी तो कॉलेज में मैरिजुआना ट्राई किया था, तो कैसा इफेक्ट तुम पर आया था। तो मरी उससे कहती है कि मैं ज़रा फोकस्ड हो गई थी। पर स्काइलर ने भी मैरिजुआना के साथ एक्सपेरिमेंट किया होता है, उसे लाइट हेडेड महसूस हुआ होता है। तब मरी को सस्पेक्ट होता है कि वॉल्टर जूनियर ले रहा होगा मैरिजुआना, यानी कि वीड वॉल्टर जूनियर कर रहा होगा। तो वो स्काइलर को तभी कन्फ्रंट करती है। स्काइलर बोलती है कि वो हंड्रेड परसेंट नहीं कर रहा। वॉल्टर क्रेजी एट की सब टॉयलेट फ्लश करने के लिए बेसमेंट में आता है, पर क्रेजी एट को अब पता चल चुका है कि उसका एंड अब नियर है, तो इसलिए वो वॉल्टर को मैनिपुलेट करने की कोशिश करता है। वो वॉल्टर को बताता है कि Jesse ने तुम्हारे बारे में मुझे सब बता दिया है, तुम क्या करते हो, तुम्हारे फैमिली के बारे में भी मुझे सब बता दिया है। तो इससे वॉल्टर बहुत डिस्टर्ब हो जाता है।
वॉल्टर को ये भी बताता है कि जिस तरह से मुझे तुम्हें बंद करके रखा है ये बहुत ही डिग्रेडिंग है, मेरे एनिमी को भी ऐसी ट्रीटमेंट नहीं दूंगा। वॉल्टर को बहुत गुस्सा आ जाता है Jesse पर, क्योंकि Jesse ने सब बता दिया होता है उसके और उसके फैमिली के बारे में। तो वो Jesse को ढूंढता है, पर Jesse बाथरूम में होता है तो डायरेक्टली डोर ओपन कर कर आ जाता है और Jesse मैथ ट्राई कर रहा होता है। उनमें उन दोनों में लड़ाई हो जाती है और वॉल्टर उसका मैथ नीचे फेंक देता है। Jesse जब गाड़ी लेके बाहर जा रहा होता है तब वॉल्टर उसे रोक लेता है और उनमें झगड़ा हो जाता है। तो Jesse उससे बोलता है कि मैंने मेरी सिचुएशन को हैंडल कर लिया है, पर तुम्हें अब क्रेजी एट को ठिकाने लगाना होगा, तुम ऐसे पोस्टपोन नहीं कर सकते। वो बोलता है कि हमने कॉइन फ्लिप किया था और तुम्हें तुम्हारा काम तो करना ही पड़ेगा। मरी के मन में वॉल्टर जूनियर के रिगार्डिंग एक डाउट फिर भी होता है, इसलिए वो हैंक को कॉल करती। वो बोलती है कि मैं भी वॉल्टर जूनियर वीड कंज्यूम कर रहा होगा, तो तुम्हें उसे ज़रा डराना चाहिए और रियलिटी के सिचुएशन के बारे में उसे ज़रा समझाना चाहिए। उसे कुछ गंदी गंदी चीज़ें दिखा दो कि उससे वो डर जाए और वो फिर से मैरुआना न कभी ना करे, ऐसा वो अपने पति हैंक को बोलती है। हैंक पहले ना बोलता है, फिर फिर वो मान जाता है। मरी जब हैंक को कॉल करती है तो वो एक सैंडल शॉप में होती है। उस शॉप की एम्प्लॉय उससे डिसरिस्पेक्टफुल बात करती है तो वो सैंडल चोरी कर लेती है और उसके पुराने शूज़ वहाँ रख देती है। हैंक फिर वॉल्टर जूनियर को किसी अलग प्लेस ले जाने के बहाने एक मॉडल पर ले जाता है। उस मॉडल में सब प्रोस्टिट्यूट रहती है, तो वो उसे एक रियलिटी सिचुएशन दिखाने के लिए एक प्रोस्टिट्यूट को अपने पास बुलाता है और उसके सब गंदे दांत वगैरह सब उसको दिखाता है, उसे डराने की कोशिश कर रहा है। वॉल्टर जूनियर को समझ में नहीं आता कि ये क्यों कर रहा है। उसे वो सब बातें वो बताता है और वहाँ से वो निकल जाते हैं। उसी मॉडल में Jesse भी आया हुआ रहता है, तो इससे हमें Jesse जैसा चल रहा है वैसे चलने देगा तो उसका फ्यूचर क्या होगा इसके बारे में हमें पता चलता है। रात हो जाती है पर फिर भी वॉल्टर अपने घर नहीं जाता। वो प्रोज एंड कॉन्स लिख रहा होता है क्रेजी एट को मारने के। वो स्काइलर को एक कॉल कर देता है कि उसे कार वॉश पर ज़रा ज़्यादा वक्त लग, वक्त लग रहा है, इसलिए वो ज़रा लेट हो सकता है। पर स्काइलर को पता चल जाता है कि वो एक वीक से उसने वो जॉब छोड़ दिया है। वो वरीड होती है, इसलिए कार वॉश पर कॉल करती है और उसको पता चल जाता है। वॉल्टर उसे कहता है कि मैं घर आकर तुम्हें सब समझा समझाता हूँ, पर वो बोलती है कि आज घर ही मत आना। जब वो फ़ोन रखता है तब उसे क्रेजी एट बेसमेंट से चिल्लाकर उसे बोलता है कि मुझे भूख लगी है। तो वॉल्टर उसके लिए एक सैंडविच बनाता है और जब वो बेसमेंट में जा रहा होता है तो उसे बहुत खांसी आती है और वो स्टेयर से गिर जाता है और सैंडविच और उसकी प्लेट फूट जाती है। वो वही अनकॉन्शियस हो जाता है। थोड़ी देर बाद जब वॉल्टर उठता है तो उसे क्रेजी एट बताता है कि उसे लगा था कि वो मर ही गया होगा। वॉल्टर उसे बताता है कि वो फिर से एक सैंडविच बनाकर ले आ गया। वॉल्टर अभी भी ज़रा इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट में ही है कि क्रेजी एट को मारना चाहिए या नहीं। तो वो उसके लिए सैंडविच भी बनाता है और बियर भी लेके जाता है उसके लिए। क्रेजी एट को वो सैंडविच देता है और बियर पीना शुरू कर देता है। वॉल्टर क्रेजी एट को उसका असली नाम पूछता है, उसको और भी जान लेने की कोशिश करता है। क्रेजी एट उसे बताता है कि अगर तुम मुझे मारने वाले हो तो मेरे बारे में जानना कुछ आपको हेल्प नहीं करेगा। पर क्रेजी एट उसे अपने बारे में भी बताता है। क्रेजी एट के पास एक्चुअल में बिजनेस की डिग्री होती है, उसके फादर का फर्नीचर का शॉप होता है। तो वॉल्टर को पता चलता है कि वॉल्टर जूनियर के लिए जो क्रिब लाई थी वो उसी फर्नीचर शॉप से ली। क्रेजी एट बताता है कि मैं वहाँ हंड्रेड परसेंट हुआ होऊँगा जब आपने वो क्रिब ली। वॉल्टर अपने कॉन्फ्लिक्ट के बारे में बताता है कि अगर मुझे एक भी रीज़न लगा कि तुम्हें छोड़ देना चाहिए तो मैं अभी के अभी तुम्हें छोड़ दूंगा। क्रेजी एट उसे बताता है कि मैं इस सब के बारे में भूल जाऊंगा तो सिर्फ घर जाने के लिए थैंकफुल रहूँगा। तो वॉल्टर अपना माइंड चेंज कर लेता है और उसे लगता है कि अभी क्रेजी एट को छोड़ देना चाहिए। तो वो ऊपर जाता है चाबी लेने के। जब वो चाबी लेने के लिए जाता है तो वो डस्टबिन में कुछ फेंकना चाहता है। जब वो डस्टबिन देखता है तो तुझे उसे डाउट आता है। तो फिर वो जो प्लेट टूटी हुई रहती है उस प्लेट को फिर से रिकंस्ट्रक्ट करते देख, देखता है। तो उसे पता चलता है कि प्ले, प्लेट का एक पार्ट मिसिंग है। उसे पता चल जाता है कि अगर वो क्रेजी एट को छोड़ेगा, उसको अनलॉक करेगा तो वो वॉल्टर को मार देगा। वॉल्टर चाबी लेके नीचे जाता है और क्रेजी एट को टर्न होने को बोलता है ताकि वो उसके अनलॉक कर सके। तभी उसे क्रेजी एट वो प्लेट का टुकड़ा हाथ में लेते हुए दिखता है तो उसे वॉल्टर गला घोटकर मार देता है। इस चीज़ का उसे बहुत पछतावा होता है, वो वहाँ रो भी देता है। रात ख़त्म होने के बाद Jesse अपने घर लौटता है। तो जब वो वैन देखता है तो वैन का सब सामान वॉल्टर ने क्लियर कर दिया होता है। जो वो बेसमेंट में देखता है तो उसे क्रेजी एट भी नहीं मिलता। नेक्स्ट सीन में हमें वॉल्टर का क्लासरूम दिखता है। वॉल्टर को अच्छा फील नहीं हो रहा होता है तो इसलिए एक नई टीचर आती है और वो उनको टीवी पर ही लेक्चर पढ़ाती है। सब डिसअपॉइंटेड लगते हैं। नेक्स्ट सीन में जहाँ आग लग गई थी उस साइट पर डी एजेंट्स पहुंच जाते हैं और वो डिस्कस करते हैं। तो हमें वहाँ पता चलता है कि जो क्रेजी एट का ब्रदर था जिसको बेल पर छोड़ा गया था तो वो डीए के लिए काम करने वाला था, उनको इन्फॉर्मेशन वो देने वाला था। अगर वॉल्टर उन दोनों को नहीं मार देता तो वैसे भी वॉल्टर फंसने वाला था। अगर वो क्रेजी एट को नहीं मारता फिर भी वॉल्टर को ही मरना था। तो ये एक फिलोसॉफी डेवलप्ड हुई है इस एपिसोड में कि अगर तुम किसी को नहीं मारोगे तो वो तुम्हें मार देगा। एक one way to look at the world ये यहाँ इस्टेब्लिश किया है। वॉल्टर हमें नेक्स्ट सीन में रोड के साइड में बैठा हुआ दिखाई देता है। तो वो वही ह्यूमन बॉडी के एलिमेंट्स को कैलकुलेट करने वाली सीन को सोच रहा होता है। तो उसकी क्लासमेट उसके पूछती है कि जो ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट था वो सोल का हो सकता है। तो वॉल्टर उसे बताता है कि यहाँ सिर्फ chemistry चल रही है। तो जो हमें एक्चुअली सीन्स में दिखाया गया है कि एक प्रैक्टिकल वर्ल्ड है, तो यही थ्योरी वॉल्टर भी सपोर्ट करता है या इस सीन से इस्टेब्लिश करते हैं। इसके बाद वॉल्टर घर जाता है और स्काइलर को बता देता है कि उसे cancer हुआ है। यही है, यही ये एपिसोड ख़त्म हो जाता है। बहुत ही अच्छे से कैरेक्टर डेवलपमेंट वॉल्टर की इस एपिसोड में हुई है। एपिसोड फोर स्टार्ट होता है और फ्रैंक अपनी टीम को ऑपरेशन आइस ब्रेकर के बारे में बता रहा होता है। तो वो बोलता है कि उसका स्निच यानी कि उसका खबरी क्रेजी एट था और क्रेजी एट जब से वो स्ट्रीट्स पे था तब से उसका खबरी रहा है और वो बॉस बन चुका था पूरे ड्रग का। उसने ही अपने ब्रदर को पकड़वाया था डीए के हाथों से। तो अब वो बोलता है कि जो मेथ हमने साइट से, जो साइट बर्न हो चुकी होती है उस साइट से हमने जो मेथ कलेक्ट किया था वो सबसे प्योरेस्ट फॉर्म का था। जिसने उस मेथ को चेक किया वो भी बोल रहा था कि वो भी इतना अच्छा मेथ नहीं कुक कर सकता, प्रोफेशनल केमिस्ट। अब वो दोनों क्रेजी एट और क्रेजी एट का ब्रदर दोनों अब गायब है शहर से। तो अब शहर में कोई अलग खिलाड़ी आया है और वो सबसे बेस्ट है। और हमें फिर से breaking bad उसका क्वर्की और फनीनेस दिखा देता है। इस सीन के बाद ये बहुत ही सीरियस सीन था और इस सीन के बाद डायरेक्टली हमें वॉल्टर का ब्रश करते हुए उसका क्लोजअप हमें दिखाया गया है। तो नेक्स्ट सीन में मरी, हैंक, स्काइलर और वॉल्टर सब एक बारबेक्यू कर रहे होते हैं वॉल्टर के घर। तब हैंक वॉल्टर जूनियर से बात कर रहा होता है कि अब, अब तो लड़कियां तुम पे मरती होंगी और अगर तुम में बहुत कॉन्फिडेंस है तो इजीली तुम लड़कियां पटा सकते हो। तो ऐसी बातों बातों में हैंक वॉल्टर से पूछता है कि वो स्काइलर से कैसे मिला था। तो वॉल्टर पूरी स्टोरी अपनी बताता है कि कैसे वो लैब के पास स्काइलर रेस्टोरेंट में काम करती थी और क्रॉसवर्ड करते करते वो उसे देखता था और कैसे उसने अप्रोच किया। पर उतने में स्काइलर रोने लगती है क्योंकि वो अभी सहन नहीं कर पाती। वो न्यूज़ उसे खाई जा रही थी कि वॉल्टर को लंग cancer है और वो किसी को भी बता नहीं पाती, तो इसलिए वो रो पड़ती है। तो उसे सब पूछते हैं कि क्या हुआ, तो वो बोलती है कि वॉल्टर से पूछो। फिर वॉल्टर कन्फेस करता है कि उसे लंग cancer है। नेक्स्ट सीन में सब डिस्कस करते हुए दिखे और वॉल्टर जूनियर अपने रूम में हेडफोन्स पे कुछ रॉक म्यूजिक सुन रहा होता है। जब वो डिस्कस करते हैं तो बोलते हैं कि क्यों उसने नहीं बताया एक महीने तक। फिर मरी कहती है कि और बेस्ट ऑन्कोलॉजिस्ट को वो कॉल करेगी और बेस्ट ऑन्कोलॉजिस्ट से एक अपॉइंटमेंट ली जाए, तो हैंक उसके लिए मान जाता है। इस सीन के एंड में हैंक वॉल्टर को बताता है कि कुछ भी हो जाए पर वो उसकी फैमिली के हमेशा टेक केयर करेगा। Jesse ने अपने घर पर कुछ फ्रेंड्स बुलाए रहते हैं। तब एक फ्रेंड जब टॉयलेट पे जाता है और जब वापस आता है तो वो सीलिंग्स देखता है जहाँ से एसिड और डेड बॉडी नीचे गिरी थी। तो वो आकर उससे पूछता है कि वहाँ क्या हुआ था। दूसरा फ्रेंड उसे बोलता है कि मेरे पापा कॉन्ट्रैक्टर है, वो उसे फिक्स कर दे सकते हैं। जैसे बोलता है कि कुछ नहीं, सिर्फ, अ, हाउस अब पुराना हो गया है इसलिए वो ज़रा तकलीफ दे रहा है। वो फ्रेंड्स उससे पूछते हैं कि अभी भी क्या तुम मेथ क्रिएट करते हो, कुक करते हो? तो वो बोलता है कि अब तक की बेस्ट बैच मैंने बनाई है, एक नया फॉर्मूला है उससे मैंने ये बैच बनाई है, पर ये हेल्थ के लिए अच्छी नहीं होती इसलिए मैं अभी इसको यूज़ नहीं कर रहा। उतने में उसके फ्रेंड्स, दो फ्रेंड्स होते हैं तो वो दोनों, अ, निकलने लगते हैं। तो जैसे बोलता है कि रुको रुको, मैं तो सिर्फ मजाक कर रहा था, और उनको वो निकाल कर दे देता है मेथ। रात चली जाती है और फिर से Jesse नशे करने लगता है। उसे खिड़की से दिखता है कि दो बाइकर आ रहे हैं उसके घर उसे मारने के लिए, तो वो घर से बाहर निकल जाता है, पर वो सिर्फ दो बच्चे होते हैं जो ब्रोशर लगाने के लिए आए हुए होते हैं। सो बेसिकली Jesse बहुत पैरानॉइड दिखाया गया है उस ड्रग्स की वजह से। जब भी वॉल्टर अपने घर में भी खांसता है तभी भी उसकी बीवी पूछती है कि कुछ मदद तुम्हें चाहिए या नहीं, तो उसकी ज़्यादा एक्स्ट्रा केयर उसकी बीवी करने लगती है। मरी ने स्पेशली उसके बॉस से एक फेवर कर करके ये अपॉइंटमेंट स्काइलर को दी हुई रहती है। स्काइलर उस ऑन्कोलॉजिस्ट से बात करती है और पूछती है कि क्रेडिट कार्ड पे पेमेंट हो सकता है क्या। वो बहुत खुश होती है कि उसे बेस्ट ऑन्कोलॉजिस्ट मिला है। स्काइलर फ़ोन न करने के बाद वॉल्टर से पूछता है कि क्रेडिट कार्ड का क्या तुम बोल रही हो, तो स्काइलर उसको बताती है कि हमें फाइव थाउजेंड डॉलर्स डिपॉजिट करने होंगे। तो ज़रा डिस्कशन के बाद वॉल्टर उससे बताता है कि फाइव थाउजेंड डॉलर मैं डिपॉजिट करा दूंगा मेरे पेंशन। वॉल्टर ने क्रेजी एट के पैसे जहाँ छुपा के रखे हुए होते हैं वहाँ से जाकर वो निकालता है। वही वॉल्टर जूनियर आता है और वो उससे पूछता है कि क्यों तुम ऐसा अलग बिहेव कर रहे हो, तुम क्यों ऐसा बिहेव कर रहे हो कि कुछ नहीं होने। वॉल्टर वो पैसे डिपॉजिट करने जा रहा होता है तभी पीछे से पुलिस की गाड़ी आती है। वो बहुत डर जाता है और वो खुद से ही पुल ओवर कर लेता है, पर वो पुलिस की गाड़ी सीधे स्ट्रेट चली जाती है। जब वॉल्टर पैसे जमा जमा कर रहा होता है तब उसके लाइन के आगे एक टिपिकल मार्केटिंग हॉट शॉट होता है जो हमेशा पैसों के बारे में बोलता रहता है या डिसरिस्पेक्टफुल होता है वुमन के रिगार्डिंग। वो फ़ोन पर ही एक वुमन को बहुत डिसरिस्पेक्ट करता है तो वॉल्टर को उस पर बहुत गुस्सा आ जाता है। वो फिर से आता है एपिसोड के लास्ट में, वो मैं तब आपको एक्सप्लेन करूँगा। उसके बाद हमें एक फैमिली डिनर चलता हुआ दिख रहा होता है और कंसर्न पेरेंट्स सबसे चाइल्ड से पूछ रहे होते हैं कि उसकी प्रैक्टिस या सब कुछ कैसा चल रहा है, स्टडीज़ कैसे चल रहे हैं। उनको अपने यार्ड में कुछ आवाज़ आती है और वो Jesse होता है और वो बोलते हैं कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो बेटा। फिर Jesse अपने रूम में जाकर सो जाता है और वो पूरे एक दिन तक सोता है। दूसरे दिन रात को ही वो वापस आता है। उसके फादर और मदर में डिस्कशन होती है कि ये फिर से ड्रग पर तो नहीं है।
वो बोलते हैं कि हम उसे रहने देंगे घर पर अगर वो चर्च के मीटिंग पर आए। जैसे अपने भाई से भी एक बॉन्ड बनाने की कोशिश करता है, पर उसके बाद उसकी मदर आ जाती है और वो डोर ओपन करके चली जाती है। उसे लगता है जेसी इसे कुछ बुरा सिखा देगा। इस पर जेसी नाराज़ हो जाता है और अपने रूम में चला जाता है। अपने रूम में जाकर उसे नींद नहीं आती तो वो अपना पुराना स्टोरेज कबर्ड ओपन करता है। उसमें उसके चाइल्डहुड के जो ड्राइंग्स वगैरह होते हैं वो सब उसे देखते हैं। उसमें वॉल्टर की भी एक फ़नी ड्राइंग होती है। जेसी को फिर से उसके फ्रेंड्स का कॉल आता है, वही फ्रेंड्स जो उसके घर पर थे और उसने उनको मैथ दिया था टेस्ट के लिए। उसका फ्रेंड उसको बोलता है कि उसे और कुछ बाय करना है क्योंकि उसका भाई टाउन में आया हुआ है और उसको जितना भी उसके पास होगा तो वो पूरा उन्हें बाय करना है। नेक्स्ट दिन जेसी वॉल्टर के घर पर आ जाता है। वॉल्टर सरप्राइज रहता है और वॉल्टर उससे निकल जाने को बोलता है। वो पूछता है कि क्यों वह यहाँ आया। जेसी बोलता है कि मैं केयरफुल था और मैंने स्काइलर को जाने दिया और उसके बाद ही मैं घर में आया हूँ। जेसी उससे पूछता है कि अगर हम फिर से मैथ कुक करने लगे तो हमें बहुत ही फ़ायदा हो सकता है क्योंकि बहुत ही डिमांड है, जिस जो लोग बाय कर रहे हैं तो उनको सबको अच्छा लग रहा है। वॉल्टर कुछ भी बात करने के मूड में नहीं होता, पर फिर भी जेसी उसको बताता है कि उसको सेल करके फोर थाउजेंड डॉलर्स कमाए हैं और वो वॉल्टर को सब पैसे दे देता है। इसके नेक्स्ट सीन वॉल्टर और उसके ऑन्कोलॉजिस्ट में बीच की कन्वर्सेशन है। तो ऑन्कोलॉजिस्ट उसे बताता है कि हमारे पास जो ट्रीटमेंट अवेलेबल है उससे तुम्हारी ट्रीटमेंट हो सकती है, पर उसके बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट भी उनको बताता है। लिस्ट चलती ही जाती है और साउंड फेड हो जा होता जाता है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया गया है कि जेसी के घर की जो मेड होती है वो जेसी के रूम में एक वीड सिगरेट उसे मिल जाती है और उसके फादर और मदर उसको बहुत डांटते हैं उसके बाद, और वो घर से निकल जाने के लिए बोलते हैं। जो वो बाहर इंतज़ार कर रहा होता है टैक्सी का, तभी उसका छोटा ब्रदर वहाँ आ जाता है और बोलता है थैंक यू मुझे बचाने के लिए। वो एक्चुअल में उसके ब्रदर की वीड सिगरेट होती है। वो, वो फिर से वो वीड सिगरेट माँगता है, पर जेसी उसे वो सिगरेट नहीं देता और वहाँ से चला जाता है। स्काइलर अब हॉस्पिटल के सब ब्रोशर्स जो होते हैं वो देखने लगती है और वो वॉल्टर को बताती है कि वो बहुत ही हेल्पफुल है। तो वो नेक्स्ट प्लान के बारे में पूछते हैं, तब वॉल्टर डिस्कस करता है कि हमें इसके बारे में और कुछ सोचना चाहिए। फिर स्काइलर पूछती है इसके बारे में हम क्या सोचे। वॉल्टर बताता है कि ये बहुत ज़्यादा पैसे हैं, हमें अराउंड नाइन्टी के खुद से डालने पड़ेंगे इस ट्रीटमेंट के लिए, और अगर फिर भी मुझे कुछ हो जाता है तो मैं इतनी बड़ी डेप्ट डाल के तुम पर नहीं जा सकता। इस पर वॉल्टर जूनियर बहुत गुस्सा हो जाता है और वॉल्टर को मत जाने के लिए बोलता है। नेक्स्ट सीन में वॉल्टर कार में गैस भरने के लिए जाता है, तभी उसे फिर से वो हॉट शॉट दिखाई देता है, द मार्केटिंग हॉट शॉट। और फिर से वही अपने फ़ोन पर वो बात कर रहे करता होता है और वॉल्टर की जो कार पार्किंग स्पेस भी होती है वो भी वो ले जाता है। तो वॉल्टर एक वेट ब्रश लेता है और उसके बैटरी में डाल देता है, उससे वो गाड़ी उसकी फट जाती है। इस तरह से एपिसोड ख़त्म हो जाता है। इस एपिसोड में हमें वॉल्टर की फाइनेंशियल सिचुएशन के वजह से वो एक ट्रैक ले सकता है और सॉल्यूशन Jesse के पास है। तो अब उनको फिर से वापस आना पड़ेगा, एक टीम बननी पड़ेगी और उनको फिर से फिर से पैसे कमाने पड़ेंगे। तो ये एक इस्टेब्लिश्ड हुआ है इस एपिसोड में। Jesse का भी कैरेक्टर डेवलपमेंट बहुत ही अच्छी तरह से हुआ है इस एपिसोड में। प्रीवियस एपिसोड में वॉल्टर का बहुत ही ज़्यादा कैरेक्टर डेवलपमेंट था, इस एपिसोड में Jesse का कैरेक्टर डेवलपमेंट हुआ है। हमें पता चलता है कि Jesse का इंटरेस्ट अलग एरियाज़ में लाई करता है, पर उसके मॉम डैड सिर्फ उसे एकेडमिक सक्सेस को ही एक ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, ये भी हमें दिखने को मिलता है इस एपिसोड में। एपिसोड स्टार्ट होता है और Jesse हमें इंटरव्यू में दिखता है। Jesse एक एडवर्टाइजिंग एजेंसी में इंटरव्यू कर रहा होता है। उसे सेल्स पोजीशन के लिए जॉब चाहिए होता है, पर वो जो इंटरव्यू उसका ले रहा होता है वो उसे बोलता है कि एक एडवर्टाइजिंग जैसा जॉब है। तो वो कर्टन ओपन करता है और उसे एक जोकर जैसा एक आदमी दिखाता है, तुम्हें ये जॉब करना पड़ेगा। Jesse वहाँ से निकल जाता है। Jesse जब वहाँ से निकल जा रहा होता है तो वो जोकर जैसा आदमी उसके पीछे भागता है। वो उसका एक फ्रेंड होता है, उसका नाम बैजर होता है। तो एक दूसरे के लाइफ में क्या चल रहा है इसके बारे में बात करते हैं। बैजर उससे पूछता है कि क्या वो अभी भी मैथ कुक कर रहा है। Jesse उसको बताता है कि मेरा प्रीवियस पार्टनर अब ये काम नहीं कर रहा, तो मैंने ये छोड़ दिया है और वो सूडो भी मुझे अभी नहीं मिल पा रहा। सूडो एक मटेरियल होता है जो उनको लगता है मैथ बनाने के लिए। तो बैजर उसको बोलता है अगर तुम्हें सूडो की प्रॉब्लम होगी तो मैं बहुत सारा अवेलेबल करके दे सकता हूँ, हम पार्टनर अप भी कर सकते हैं। बैजर वहाँ से निकल जाता है क्योंकि उसका ब्रेक पीरियड ख़त्म हो जाता है। नेक्स्ट सीन में वॉल्टर और स्काइलर एक फ्रेंड के बर्थडे पर जा रहे होते हैं। वॉल्टर वहाँ जाने पे कतराता है। वो जो अपने फ्रेंड के लिए जो गिफ्ट लेता है वो भी उसे उतना कॉन्फिडेंस नहीं रहता कि ये अच्छा गिफ्ट है भी या नहीं, तो वॉल्टर उसे लेकर भी ज़रा परेशान रहता है। वहाँ जाकर वो बहुत बड़े बड़े गिफ्ट्स देखता है और उसका छोटा सा गिफ्ट वो देखकर ज़रा हेसिटेट करता है। उसका फ्रेंड इलियट और उसकी वाइफ ग्रेचन उस दोनों उन दोनों को welcome करते हैं। ग्रेचन वही लड़की है जो वॉल्टर के एज यंग सीन में हमें दिखाई गई थी सेकंड एपिसोड में, जब वो बॉडी एलिमेंट्स ब्लैक बोर्ड पर लिख रहा होता है। वॉल्टर का फ्रेंड अब अच्छा सा एक साइंटिस्ट बन चुका होता है, तो वो वॉल्टर जब उसके घर में जाता है तो वो सब उसकी चीज़ें देखने लगता है। वॉल्टर जब बाहर फिर से पार्टी में आता है तब एलियट के कलीग्स वॉल्टर को फिर से बुला लेते हैं और उनके ग्रुप में वो डिस्कस करते हैं कि वॉल्टर कितना ब्रिलियंट था। यहाँ हमें पता चलता है कि इलियट और वॉल्टर दोनों साथ काम करते थे और वॉल्टर भी एक साइंटिस्ट हुआ करता था। अब वो सिर्फ एक स्कूल टीचर है तो उसे ज़रा गिल्टी महसूस होता है उस क्राउड में। पार्टी में नेक्स्ट इवेंट होता है कि जिसमें इलियट सब गिफ्ट्स को खोल रहा होता है, तभी उसे वॉल्टर का गिफ्ट मिल जाता है और वो जब उसे ओपन करता है तो उसे बहुत खुशी होती है क्योंकि उन्होंने वही एक प्रेट्जल्स या कुछ होता है उसका पैकेट वॉल्टर ने उसे गिफ्ट दिया होता रहता है। तो वो जो गिफ्ट होता है वो उसको अपने कॉलेज डेज की याद दिला देता है। वो जब रूममेट थे और उस पर ही गुजारा करते थे। वो आकर वॉल्टर को गला ले, गले लगा लेता है। फिर इलियट और वॉल्टर काउच पे बैठकर गप्पे मारते दिखते हैं। जब उनको थोड़ी देर हो जाती है बात करते करते, तब इलियट वॉल्टर को एक ऑफर देता है। इलियट बोलता है कि आओ हम मेरी कंपनी में आकर तुम कुछ काम कर सकते हो। और फिर बोलते बोलते ये भी बोल जाता है कि हमारा हेल्थ बेनिफिट बहुत अच्छा है। तो वॉल्टर को पता चल जाता है कि स्काइलर ने कुछ इलियट को बता दिया और इसलिए इलियट एक चैरिटी कर रहा है और उसको एक जॉब दे रहा है। वॉल्टर इस पर गुस्सा हो जाता है और वो पार्टी से निकल जाता है। वॉल्टर और स्काइलर के बीच में थोड़ी सी फाइट भी हो जाती है। दूसरे दिन ब्रेकफास्ट पे वॉल्टर वॉल्टर जूनियर से तो बात करता है पर वो स्काइलर से बात नहीं करता। उसका गुस्सा अभी भी ठंडा नहीं होता। नेक्स्ट सीन में जेसी बैजर को बुला रहता है मैथ कुक करने के लिए। बैजर जब वैन में आता है तो वो सरप्राइज्ड हो जाता है कि बहुत अच्छा सेटअप जेसी ने बनाया है। बैजर सब वो सूडो लाता है अपने बैग में। बैजर जब फ्लैश के बारे में पूछता है तब जेसी बहुत ही साइंटिफिक तरीके से सब पॉट्स के नाम लेता है। जैसे अब बहुत साइंटिफिक तरीके से फिर से मैथ कुक करना चाहता है तो वो निकल पड़ते हैं डेजर्ट को। डेजर्ट में जब वो आते हैं तो वो बैच कुक करना स्टार्ट कर देते। जब जेसी और वॉल्टर कुक कर रहे थे तब जेसी जैसा केयरफ्री था वैसा ही बैजर भी ज़रा केयरफ्री होता है, केयरलेस होता है। पूरा दिन उनको लग जाता है वो मैथ कुक करने के लिए। जब मॉर्निंग में मैथ कुक हो जाता है और जैसे उसे देखता है तो वो पूरी तरह से सेटिस्फाइड नहीं होता, पर बैजर को बहुत ही बढ़िया लगता है वो मैथ। जैसे उसे उठाकर बाहर फेंक देता। जैसी को कस्टमर को कोई बैड क्वालिटी नहीं देनी होती। नेक्स्ट हमें दिखता है वॉल्टर जूनियर अपने दो फ्रेंड्स के साथ एक शॉप के बाहर। उन्हें उस शॉप से बियर चाहिए होती है और वो किसी ऐसे आदमी को ढूंढ रहे होते हैं जो जिसके पास आईडी हो और वो 21 प्लस हो, जिससे वो पैसे देकर बियर खरीद सके। उसके फ्रेंड्स वॉल्टर जूनियर को भेजते हैं क्योंकि उसके पास क्लचेस होते हैं और कोई उसके रहम खाकर उसे बियर दे देगा। तो जब एक आदमी को वो पूछता है तो वो एक पुलिस ऑफिसर निकल जाता है। वो पुलिस ऑफिसर वॉल्टर जूनियर को अपने डैड को कॉल करने को बोलता है, पर वॉल्टर जूनियर हैंक को कॉल करता है।
हैंक उसे बोलता है कि तुम्हारे डैड को कैसा लगेगा कि तुमने मुझे कॉल किया, उनको नहीं। हैंक उसको घर ले आता है। जब हैंक उसे घर लाता है तब मरी स्काइलर के पास ही बैठी हुई। हैंक तो हैंक स्काइलर को समझाने की कोशिश करता है कि इस उम्र में बच्चे ऐसा करते ही हैं, प्लीज़ ये सब वॉल्टर को मत बताना। वॉल्टर को cancer है इसलिए वॉल्टर जूनियर ज़रा परेशान है और इसलिए वो वीड, ये बियर, ये सब चीज़ें कर रहा है। फिर स्काइलर उसे सरप्राइज्ड होकर बोलती है कि वीड तो वॉल्टर जूनियर ने नहीं किया था, वॉल्टर कर रहा था। वॉल्टर ने एडमिट भी किया था कि उसे वो अच्छा लगता है। फिर स्काइलर उनसे बोलती है कि हमें वॉल्टर को ज़रा समझाना चाहिए। जब मॉर्निंग में वॉल्टर घर आता है तब सब वहाँ बैठे हुए रहते हैं। वो सीन वही कट हो जाए और नेक्स्ट सीन Jesse और एक जो बैच कुक करता है वो उसे चेक कर रहा होता है, वो उसे चेक करता है और फिर से डिसअपॉइंट, और वो फिर से उसे लगता है कि क्लाउडी, और वो, वो बैच फेंकने ही वाला होता है। तभी बैजर उसे रोकने की कोशिश करता है और, और बैजर और Jesse में फाइट हो जाती है। Jesse बैजर को वैन से निकाल देता है और वैन ड्राइव कर लेता, बैजर को वही डेजर्ट में छोड़कर। हम, हम फिर से वॉल्टर पर आ जाते हैं। वॉल्टर को सब समझाने वाले। तो स्काइलर वॉल्टर उसे ये नहीं ट्रीटमेंट की ज़रूरत है और ये सब खर्चा भी इलियट दे रहा है, तुम्हें ये ट्रीटमेंट कर लेनी चाहिए। और फिर हैंक उसे समझाता है अपने अटपट अंदाज में कि अगर ये फ्री में हो रही है तो ले लेना चाहिए, इसमें प्राइड या अपनी डिग्निटी इस चीज़ों का ज़रा इस चीज़ों के बारे में नहीं सोचना। वॉल्टर जूनियर उसे समझाता है कि मैं हैंडीकैप्ड हूँ, ये साल मेरे लिए बहुत ही हार्ड था, पर फिर भी मैं गिव अप नहीं कर रहा। तुमने बहुत जल्दी गिव अप कर दिया, कभी भी ऐसा गिव अप नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट मरी की बारी आती है। मरी एक प्रोफेशनलिस्ट होती है और वो नर्स होती है, तो वो बहुत सारे पेशेंट्स वॉल्टर की तरह देखते और वो बोलती है कि वॉल्टर जैसे बहुत सारे पेशेंट्स होते हैं वो जो कीमोथेरेपी या ट्रीटमेंट लेने से मना करते थे, पर फैमिली प्रेशर में आकर उन्हें हॉस्पिटल में होना पड़ता है, उनकी लाइफ बहुत ही ख़राब हो जाती है। तो इसलिए वो बोलती है कि वॉल्टर को जो डिसीजन लेना है वो ले सकता है, किसी का भी प्रेशर उसे नहीं लेना चाहिए। इस पर स्काइलर और मरी फिर से झगड़ा करने लग जाते हैं। वॉल्टर उन दोनों को शांत करता है और फिर वॉल्टर अपने बारे में बोलने लगता है। वॉल्टर बोलता है कि मेरे लाइफ में मैंने कोई भी डिसीजन खुद से नहीं ली और अब भी मुझे लग रहा है कि मेरे लिए सब डिसीजन ले रहे हैं। मुझे सिर्फ जीना नहीं है, मुझे मेरे घर पे रहना है, मुझे जो मैं काम करता हूँ वही काम करने हैं और मुझे लाइफ एंजॉय करनी है, सिर्फ जीना जीना नहीं हो। अगर मैं बेड पर पड़ा रहूँ और मेरी बीवी को मेरा सब डर्ट साफ करना पड़े तो ऐसे जीने का क्या मतलब। ये सब वॉल्टर बोलता है। अब यहाँ स्काइलर और वॉल्टर में एक कॉन्फ्लिक्ट हो गई है और उनका फाइट भी चल रहा था एक दिन से। तो जब नेक्स्ट दिन वॉल्टर उठता है और बेड पर स्काइलर, तो उसे डिफरेंट महसूस होता है और वो स्काइलर के पास जाकर बोलता है कि चलो ट्रीटमेंट, उसे अपनी वाइफ दुखी देखी नहीं। नेक्स्ट सीन में वो हॉस्पिटल में होते, उसका उनका इंश्योरेंस नहीं आने वाला होता है। तो स्काइलर वॉल्टर को बोलती है कि वो डायरेक्टली चेक एक्सेप्ट हो सकते हैं हॉस्पिटल में। स्काइलर उसे बोलती है कि इलियट से हमें चेक लाना पड़ेगा। तो वॉल्टर बोलता है कि मैं वो देख लूँ।
नेक्स्ट सीन में जब वॉल्टर गाड़ी में बैठा हुआ होता है तभी उसको ग्लेचन का कॉल आता है। उसे इलियट से पता चलता है, इलियट मतलब उसका हस्बैंड, उसके हस्बैंड से उसे पता चलता है कि वॉल्टर cancer है। तो वो बोलती है कि जो पैसे हम तुम्हें ट्रीटमेंट के लिए देने वाले हैं वो तुम्हारे ही है, क्योंकि हमारी कंपनी में भी नाम तुम्हारे ही है। वो उस वॉल्टर को बोलती है कि जो पैसे हम वो तुम्हारे ही है, जो हमारे कंपनी में जो नाम है वो भी तुम्हारा ही है, हम जो भी है वो सिर्फ तुम्हारे वजह से है। उसके बाद वो बोल रही बोलती है कि क्या तुम हमारी हम दोनों की वजह से पैसे नहीं ले, मतलब वो वॉल्टर और उसके रिलेशन को ऑफर करती है। वॉल्टर इनकार करके thank you बोलकर फोन रख देता है। वॉल्टर Jesse के घर पहुंच जाता है और उससे पूछता है कि क्या कुक करे। तो यहाँ एपिसोड फिफ्थ एंड हो और एक फीलिंग आती है कि अब breaking bad में एक फन स्टार्ट होने वाला।
सिक्स्थ एपिसोड स्टार्ट होता है और वॉल्टर और Jesse सब इक्विपमेंट्स लैब में रख रहे होते हैं, उनकी आरवी में रख रहे होते हैं। आरवी में जब सब मेस देखता है वॉल्टर तो Jesse पे वो भड़क जाता है और उसे बोलता है कि बाहर का सब तुम संभालो और मैं हमेशा आरवी के अंदर जो लैब है उसका सब संभालूंगा। नेक्स्ट सीन आता है वॉल्टर की केमोथेरेपी का। उसके साथ स्काइलर भी बैठी हुई रहती है। तो वॉल्टर उसे बताता है कि तुम घर जाओ, जब वॉल्टर जूनियर घर आएगा तो उसे अपनी माँ चाहिए होगी। जब वॉल्टर पेमेंट करने जाता है, चेक जब वो लिखता है तो कैशियर को बताता है कि आप मंडे को इसे विड्रॉ करिए। यानी कि अभी भी वॉल्टर के पैसों की प्रॉब्लम चलती ही रहती है। अब जब वॉल्टर पढ़ाता रहता है तभी कीमो के कुछ साइड इफ़ेक्ट उसे महसूस होने लगते हैं। उसे नॉसिएटेड लगता है तो वो बाथरूम में जाकर उसे उल्टी हो जाती है, फ्लोर सारा गंदा हो जाता है। वहाँ का जैनिटर ह्यूगो उसे मदद करता है और वो सब साफ कर लेता है। नेक्स्ट सीन में हमें स्काइलर और वॉल्टर एक सपोर्ट ग्रुप में दिखे हैं, cancer के सपोर्ट ग्रुप में। तो वहाँ स्काइलर उसे बताती है कि तुम ज़रा मुझे डिस्टिंक्ट लगते हो कि जब तुम बहुत ही देर तक घर नहीं आते तो मैं वरीड हो जाती हूँ। तो फिर वॉल्टर उसे बताता है कि मुझे लॉन्ग वॉक करना अच्छा लगता है, जब भी मैं स्कूल ख़त्म हो जाती तो उसके बाद मुझे ज़रा लॉन्ग वॉक अच्छा करना अच्छा लगता है, ज़रा नेचर मुझे अच्छा लगता है देखना। जब वो नेचर की बात करता है तो कैमरा सब डेजर्ट पर आ जाता है और वैन में मेथ कुक हो रहा होता है। अच्छा सीन है। नेक्स्ट सीन में वॉल्टर अपनी वैन में कुक कर रहा होता है और उसे बहुत गर्मी महसूस होने लगती है। तो वो बाहर आता है खांसते खांसते और वही गिर जाता है। Jesse उसे उठने में मदद करता है। Jesse पूछता है कि क्या हुआ, तो वॉल्टर उसे बताता है कि मुझे ज़रा गर्मी लग रही है। तो वो वॉल्टर को उसकी चेयर पर बैठाता है, पर उसकी चेस्ट ज़रा ओपन रहती है क्योंकि उसे गर्मी लग रही होती है। तो वॉल्टर की चेस्ट पर Jesse कीमो की केमोथेरेपी के मार्क्स देख लेता है। Jesse की जो आंट होती है उसे भी cancer हुआ होता है, तो उसे पता होता है कि ये कौन से मार्क्स है और Jesse को पता चल रहा जाता है कि वॉल्टर को cancer है। Jesse उसे पूछता है कि इसलिए तुम कर रहे हो, तो वॉल्टर उसे बता देता है जो सेकंड एपिसोड में लास्ट में बच्ची को जो मास्क मिला था वो डीए के पास होता है और उस मास्क का एनालिसिस करने के बाद उसे पता चलता है कि वॉल्टर की स्कूल में से वो चोरी हुआ था। ये फ्रैंक उसके कलीग को बोलता है कि ये तो वॉल्टर के स्कूल का था। नेक्स्ट हमें जेसी अलग अलग स्ट्रीट पर जाकर मैथ सेल करते हुए दिखता है। वो बाद में वॉल्टर को एक फ़ोन गिफ्ट करता है और उसके साथ पैसे भी देता है। जो पैसे जेसी लाता है वो वॉल्टर को बहुत कम लगते हैं और वॉल्टर उसे बोलता है, जो रिस्क मैं ले रहा हूँ, ये सब इलीगल जो मैं कर रहा हूँ, इसमें ये वर्थ नहीं है कि मैं इतने कम पैसे में ये सब नहीं कर सकता। तो वो बोलता है कि हमें अभी होलसेल में सेल करना चाहिए मेथ। जैसे उसे कहता है कि ये इतना आसान नहीं होता, मेरा जो ड्रग डीलर था उसे तो तुमने मार दिया और उससे भी कनेक्शन मेरा उसके ब्रदर से हुआ था, मेरे पार्टनर से हुआ था और मेरा पार्टनर वो थर्ड ग्रेड से मेरा फ्रेंड था। ऐसे हम किसी से भी डील नहीं कर सकते। अभी का जो ड्रग डीलर होता है वो टूको होता है और डायरेक्टली अगर जेसी उससे जाके मिला तो वहाँ कुछ भी हो सकता है, इसलिए जेसी नहीं बोल देता है। इसलिए जेसी उसे बताता है कि वो इम्पॉसिबल है। फिर से हमें कीमो में वॉल्टर दिखा है और जब वो कैश अकाउंटिंग में देता है तो वो कैश वाली बोलती है कि ये भी मंडे को करना है क्या। इससे पता चलता है कि एक रूटीन बन चुका है कि वॉल्टर की जो मनी प्रॉब्लम है ये एक रूटीन बन चुकी है। फिर से स्कूल में वही प्रॉब्लम वॉल्टर को होती है। ह्यूगो वहाँ फिर से अवेलेबल होता है और वो वॉल्टर को च्युइंगम देता है। जब वॉल्टर ठीक ठाक हो जाता है और अपने लैब में जाता है तभी हैंक वहाँ आ जाता है कुछ इन्वेस्टिगेशन करने उस मास्क की। हैंक उसे बोलता है कि मुझे इन्वेंटरी चेक करनी है। हैंक पता करता है कि कौन कौन चाबियाँ रखता है लैब की, तो उसमें जैनिटर्स, कुछ स्टाफ, प्रिंसिपल और वॉल्टर के पास सिर्फ चाबी रहती है। हैंक जब इन्वेंटरी चेक करता है तो उसमें बहुत सारा इन्वेंटरी मिसिंग होती है जो वॉल्टर ने ही गायब की। जेसी का एक फ्रेंड होता है स्किनी पीट, वो टुको को जानता है और इंट्रोडक्शन करने के लिए हाँ बोल देता है। तो जेसी टुको को मैथ देता है और टेस्ट करने को बोलता है। मैथ टेस्ट करने के बाद टुको को उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी लगती है। फिर जेसी उससे प्राइस बताता है, थर्टी फाइव के पर पाउंड उसको वो बताता है। टुको उसको बोलता है कि ठीक है और वहाँ से निकल जाने को बोलता है। जेसी फिर उससे पैसे माँगता है। टुको बोलता है कि टुको बोलता है कि अपफ्रंट हम पैसे नहीं देते, जब भी ये सब सेल हो जाएगा तब मैं तुम्हें पैसे दूँगा। जेसी चिढ़ जाता है और डील कैंसिल करने को बोलता है। जब टुको नहीं मानता वो मैथ लेके भागने की कोशिश करता है। टुको उसे बहुत मारता है और वो हॉस्पिटल में एडमिट हो जाता है। नेक्स्ट सीन में हैंक अरेस्ट कर रहा होता है ह्यूगो को, वही जेनिटर जो वॉल्टर को हमेशा मदद करता रहता है। जब जब वॉल्टर की प्रिंसिपल हैंक से पूछती है कि क्या हुआ तो वो बताता है कि इसका हमने बैकग्राउंड चेक किया। तो इसने गन्स प्रीवियस में रखी थी और इसमें बहुत सारे चार्जेस थे। तो उन्होंने उस सस्पिशन में ह्यूगो को अरेस्ट किया होता रहता है। वॉल्टर दो तीन बार जेसी को कॉल करता है, पर फिर भी जेसी पिक नहीं करता, क्योंकि वो हॉस्पिटल में होता है। तो उसका फ्रेंड वॉल्टर को कॉल करता है और बताता है कि कहाँ वो एडमिट है। तब जेसी का फ्रेंड उसे टाको के बारे में बताता है। वॉल्टर अपना हेयर शेव कर लेता है, क्योंकि फ्यूचर में उसके, उसे ये कंसिक्वेंसेस बियर तो करने ही होंगे तो वो पहले ही ये कंसिक्वेंसेस से सामने जाता है। यही सीन रिप्रेजेंट करता है जो अगला सीन हमारा आने वाला है, जिसमें वो टुको से मिलने जाता है। एपिसोड के फर्स्ट में हमें बताया था वॉल्टर ने ही कि वो सिर्फ लैब में काम करेगा और बाहर का सब जेसी करेगा, पर उसे मालूम होता है कि कभी ना कभी उसे बाहर से भी डील करना होगा। तो जब वो हेयर शेव करता है तो हमें पता चल जाता है कि वो कंसिक्वेंसेस को बेयर करने को रेडी है, बाहर का भी काम संभालने को वो रेडी है। तो वॉल्टर टुकू को मिलने जाता है। वहाँ जाके बोलता है कि मुझे टुकू से मिलना है और जब तक मैं टुकू से नहीं मिल पाता तब तक मैं यहाँ से नहीं जाने वाला। टुकू वॉल्टर से उसका नाम पूछता है तो वो हाइजनबर्ग बताता है। फिर से मैथ वॉल्टर ने लाया हुआ रहता है टुकू के लिए। तो टुकू उससे पूछता है कि इस मीटिंग तो तुमने ही बुलाई है, तो इसका पर्पस क्या है? तब हैंक बोलता है कि मुझे फिफ्टी थाउजेंड डॉलर चाहिए, जो ऑलरेडी तुम्हारे पास एक पाउंड मैथ है उसका थर्टी फाइव थाउजेंड और फिफ्टीन थाउजेंड मेरे फ्रेंड को जो तुमने डैमेज किया उसका। और फिर उस पर टुको हंसता है और उसे सीरियसली नहीं लेता। उसका मजाक उड़ाता है कि तुम और मैथ लेके आए जब मैंने पहले ही ना पे करते हुए तुम्हारे पार्टनर को हर्ट कर दिया था। वॉल्टर उसे बताता है कि ठीक है तुम सही हो, पर एक बात के बारे में नहीं। वॉल्टर एक मेथ का बड़ा क्रिस्टल लेता है और उसको ग्राउंड पे डालता है। एक बड़ा एक्सप्लोजन होता है और बहुत ज़्यादा डैमेज कर देता है टूको के ऑफिस को। वॉल्टर के पास उन क्रिस्टल्स की पूरी बैग होती है तो सब डर जाते हैं और टूको उसको पूरे पैसे दे देता है। टूको उससे बोलता है कि जो तुम मेथ बनाते हो मुझे ये और भी चाहिए क्योंकि ये बहुत तेज़ी से बिक रहा है। वॉल्टर उसे बोलता है कि अब तुम्हें दो पाउंड लेने होंगे और वहाँ से फिर वॉल्टर चला जाता है। ये एपिसोड एपिसोड नंबर सिक्स यही ख़त्म हो जाता है।
तो episode number seven Breaking Bad season first का लास्ट एपिसोड। सीन स्टार्ट होता है एक स्कूल मीटिंग से, जहाँ पे पेरेंट्स भी आए हुए रहते हैं और अभी अभी ह्यूगो को जो पकड़ा है उसके बारे में डिस्कशन हो रही होती है।
डीए और उनकी प्रिंसिपल उनको दिलासा देती है कि सब ठीक है, उनको वरी करने की कोई ज़रूरत नहीं है। फ्रैंक उसी मीटिंग में बोर होने लगता है और स्काइलर को फिंगर करने लगता है। मीटिंग ख़त्म होने के बाद स्काइलर और वॉल्टर कार में ही सेक्स करते हैं। अब जेसी उसके आंट के घर में नहीं रह सकता क्योंकि वहाँ सब ब्लड वगैरह सब हो चुका है, तो इसलिए अब जेसी उसको सेल करना चाहता है। तब कुछ क्लाइंट्स आए हुए रहते हैं जेसी के यहाँ और जेसी वैन में ही पड़ा हुआ रहता है। वॉल्टर तभी वहाँ आ जाता है और जेसी को जाकर बोलता है कि वो अब सब पैसे ले आया है टूको से। जेसी ज़रा नाराज़ हो जाता है कि क्यों अभी वॉल्टर को टूको से बिजनेस करना है। वॉल्टर उसे एक्स्ट्रा फिफ्टीन के भी दे देता है। वॉल्टर जेसी को ये भी बताता है कि हमें अब दो पाउंड्स प्रोडक्शन करना पड़ेगा। तो जेसी उसको बताता है कि ये इम्पॉसिबल है क्योंकि उन्हें बहुत सारा सूडो लगेगा और इतना सूडो लाना एक इम्पॉसिबल बात है क्योंकि ड्रग्स स्टोर पर जाके बहुत ही कम अमाउंट में ही एक सूडो मिलता है। नेक्स्ट सीन में स्काइलर और वॉल्टर डॉक्टर से मिलने आए हुए रहते हैं। तभी डॉक्टर सब बोलता है कि सब ठीक ठाक चल रहा है। स्काइलर डॉक्टर को बताती है कि वॉल्टर की तबीयत अब बहुत ही अच्छी होती जा रही है, उसकी एनर्जी भी बढ़ चुकी है और उसकी सेक्सुअली भी ये बहुत एक्टिव रहने लग रहा है। डॉक्टर उन्हें बोलता है कि अब इसका मतलब हमारा जो ट्रीटमेंट चल रहा है वो बहुत अच्छे से सूट हुआ है वॉल्टर को। नेक्स्ट वीक वॉल्टर और जेसी जब टुको को मिलते हैं तब उनके पास बहुत ही कम मैथ होता है, वो आधा पाउंड भी नहीं होता। वॉल्टर ने एक डिस्टिंक्ट कार स्क्रैप की एक जगह चुनी होती है, उस जगह कोई आता जाता नहीं, तो जेसी पहले ही उसको बताता है कि मॉल में हमें करना चाहिए था या किसी पब्लिक स्पेस में करना चाहिए था, वो ज़्यादा सेफ होता है। टुको भी यही बात वॉल्टर से बोलता है। टुको जब देखता है कि वॉल्टर ने बहुत ही कम मैथ लाया है तो वो गुस्सा हो जाता है कि वो बोलता है कि वॉल्टर तुम्हें तो मैंने एक प्रोफेशनल माना था, पर ये क्या है। तो गुस्सा होकर सिर्फ आधे पाउंड के ही वो उसे पैसे दे देता है। पर वॉल्टर बोलता है कि मुझे वो पूरे पैसे चाहिए, ये एक बिजनेस का इन्वेस्टमेंट समझ लो और मुझे पूरे पैसे दे दो। तो टुको बोलता है कि तुम्हें ये एक लोन की तरह मैं दे सकता हूँ ट्वेंटी फाइव परसेंट के इंटरेस्ट से, और वॉल्टर मान जाता है। इसके बदले में वॉल्टर उसे दो पाउंड नेक्स्ट वीक में मैथ देने वाला होता है। टुको वॉल्टर को एक वार्निंग देता है कि मुझसे बिजनेस करना तो ठीक है, पर मैं से मेरे पैसे इंटरेस्ट से लेना बहुत ही डेंजरस हो सकता है। जैसे वरीड हो जाता है और वॉल्टर को बोलता है कि तुमने ये क्या कर डाला। जैसे बहुत ही टेंशन में होता है तब वॉल्टर उसे बताता है कि अब हम डायरेक्टली सीडो से नहीं करेंगे, एक बहुत सारे इक्विपमेंट्स की लिस्ट वॉल्टर Jesse को देता है और उसे बोलता है कि अब तुम ये सब लाओगे। ये डिफ़िकल्ट भी हो सकता है, पर अब अगर तुमने ये सब ला दिया तो हम डायरेक्टली ओरिजिनल केमिकल्स से मेथ बनाएंगे। Jesse घबरा जाता है और बोलता है कि मैं कहीं शिफ्ट हो जाऊंगा, मुझे अब ये सब नहीं करना। पर वॉल्टर उसे कॉन्फिडेंस देता है कि तुम ये कर सकते हो, पूरे लाइफ के लिए तुम्हें बहुत बेनिफिट होगा इस सब चीज़ों से। नेक्स्ट सीन में स्काइलर का बेबी शॉवर चल रहा होता है। बेबी शॉवर की जो शूटिंग वॉल्टर जूनियर कर रहा होता है, तो वॉल्टर वहाँ एक बहुत अच्छी स्पीच देता है अपनी बेटी के लिए। वो अपनी बेटी को देख नहीं पाएगा, तो इसलिए वो बहुत ही अच्छे मैसेज अपने बेटी को देता है। बेबी शॉवर में जब सब प्रेजेंट्स खोल रहे होते हैं, तब मरी भी स्काइलर के लिए एक प्रेजेंट लाती है। वो एक टियारा होता है जिसमें डायमंड्स और गोल्ड का भी वो बना हुआ होता है। हैंक वॉल्टर को बोलता है कि तुम्हारे पास कुछ पीने के लिए है क्या? तो वो अपने बैकयार्ड में दोनों पीते हैं और तभी हैंक एक क्यूबन सिगार निकालता है। तो वॉल्टर उसे कहता है ये तो इलीगल है। तो हैंक बोलता है इतना इतना चलता है। तो उनमें डिस्कशन होता है कि हम कैसे ये लाइन ड्रॉ कर सकते हैं कि क्या इलीगल या क्या लीगल है। कुछ साल पहले मेथ भी लीगल था, अब ये इलीगल हो चुका है। अगले साल क्या लीगल होगा इसका कोई पता नहीं है। वॉल्टर अपने एक्शंस को जस्टिफाई कर रहा होता है, पर तभी हैंक उसे बोलता है कि कुछ चीज़ें इलीगल ही होनी चाहिए क्योंकि उससे लाइफ तबाह हो जाती है, जैसे कोकेन। तो यही ये डिस्कशन ख़त्म हो जाती है। प्रीवियस सीन में जब स्काइलर डॉक्टर से बात कर रही होती है तो वो एक अल्टरनेटिव मेडिकेशंस मतलब कुछ थेरेपी वगैरह इस जैसी चीज़ों के भी डॉक्टर को पूछती है। तो वॉल्टर अब उसे अच्छा सा टाइम चाहिए मेथ कुक करने के लिए, तो वॉल्टर स्काइलर को एक प्रोग्राम के बारे में बताता है जो नज़दीक ही होता है और वो उसे बताता है कि वीकेंड्स में मैं जाना चाहता हूँ। इससे वॉल्टर को एक टाइम मिल जाएगा मेथ कुक करने के लिए। अब नेक्स्ट सीन में हम Jesse की गैरेज में होते हैं। Jesse ने सब सामान लाया हुआ होता है। वॉल्टर Jesse से पूछता है कि मेथलमिन कहाँ है, तो Jesse उसे बो, बोलता है कि वो नहीं मिल पाया, वो बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है मेथ बनाने के लिए। तो Jesse बोल रहा होता है कि कुछ गाइस थे जो हमें मेथलमिन देने वाले थे, पर वो दस हज़ार डॉलर मांग रहे थे और वो मेथलमिन चुराने वाले होते हैं एक फैसिलिटी से। तो वॉल्टर Jesse को पूछता है कि वो फैसिलिटी कहाँ है। Jesse को वो मालूम होता है, तो वॉल्टर बताता है कि क्यों ना हम ही उसे चुरा लें। Jesse उसको बोलता है कि वह एक गार्ड भी होता है और वह एक बड़ा सा लॉक है जिसे हम नहीं खोल पाएंगे। तो वॉल्टर को एक आइडिया आता है।
वॉल्टर वो लॉक थर्माइट से फोड़ने वाला होता है। स्काइलर ने जो टियारा उसे मिला होता है बेबी शॉवर पे, मेरी ने उसे दिया होता है, तो वो टियारा उसे रिटर्न करना होता है क्योंकि वो बहुत एक्सपेंसिव होता है और अगर वो पैसे मिल जाए तो बेबीज बेबी के लिए कुछ सामान भी वो ले सकती है, तो इसलिए वो वो रिटर्न करने जाती है। पर जब वो शॉप में जाती है और ओनर को बोलती है, तब ओनर उसे सिक्योरिटी बुलाकर एक रूम में बंद कर देता है। ओनर पुलिस को भी बुलाता है। तब वो ओनर उसे कहता है कि एक वीक पहले ये चोरी हो चुका था, हमने मेरी को पहले भी शूज़ की चोरी करते हुए देखा था, तो ये भी मेरी ने चोरी कर लिया है। अब स्काइलर दिमाग लगाती है और उनको बोलती है एक प्रेग्नेंट वुमन को ज़बरदस्ती यहाँ बंद करके रखा है, अगर ये लोगों को पता चल गया तो हंगामा हो सकता है और मेरा न्यूज़ चैनल में भी मेरे कनेक्शन है, तो मैं यहाँ बहुत ही बड़ा एक फसाद क्रिएट कर सकती हूँ। तो वो स्टोर मैनेजर या ओनर डर जाता है और स्काइलर को जाने देता है। स्काइलर मैरी को एक बहुत ही गुस्से में मैसेज भी छोड़ देती है। रात में वॉल्टर और जेसी उस फैसिलिटीज़ में पहुंच जाते हैं। वहाँ वो तार कट करके अंदर घुस जाते हैं और गार्ड का आने का वेट करते हैं। एक बहुत बड़ा सर्कल होता है, तो गार्ड जब सर्कल करेगा तभी वो मेथलमीन चुराने वाले होते हैं, पर गार्ड बीच में ही रुक जाता है और वो टॉयलेट में जा रहा होता है। जब वो टॉयलेट में होता है तभी वॉल्टर को एक आइडिया आता है और वॉल्टर और जेसी उसे टॉयलेट में ही बंद कर देते हैं, उसके टॉयलेट को डोरी से बांध देते हैं। वो थर्माइट से दरवाज़ा खोल लेते हैं, पर जब वो अंदर जाते हैं तब मेथलमीन का छोटा सा गैलन में एक क्वांटिटी उन्हें नहीं मिलती, तो बहुत बड़ा एक टब ही होता है जो वो उठा लेते हैं। उस टब को लेके ही वो स्लोली स्लोली भाग जाते हैं। नेक्स्ट दिन जब जेसी और वाटर वैन शुरू करने की कोशिश करते हैं तो वैन शुरू ही नहीं होती और ज़्यादा फोर्स करने पर वैन का मशीन ही टूट जाता है और वहाँ से धुआं निकलने लगता है। तो वो डिसाइड करते हैं कि हम अब बेसमेंट में ही मेथ बनाना शुरू कर देंगे। पर जैसे हमें एपिसोड के फर्स्ट में दिखाया गया कि जेसी अपनी प्रॉपर्टी सेल करना चाहता है, तो उसकी जो एजेंट्स होती है तो उसने उसी दिन ओपन हाउस रखा हुआ होता है। बहुत सारे लोग हाउस देखने के लिए आए हुए होते हैं। जेसी उसे बहुत सारे मैसेजेस भी लेफ्ट करता है, पर उस एजेंट का फ़ोन कार में ही बंद रहता है। तो जेसी को बेसमेंट के दरवाजे को पकड़ कर रखना पड़ता है, यानी कोई अंदर ना आ सके। एक आदमी जोर ज़बरदस्ती करता है तो जेसी सबको बाहर निकलने के लिए बोलता है। मरी स्काइलर के फ़ोन भी नहीं उठा रही होती है और उसको बहुत ही इग्नोर कर रही होती है, तो डायरेक्टली स्काइलर उसके वर्क प्लेस पर आ जाती है और उसे कन्फ्रंट करती है। मरी पूरी तरह से ये सब डिनाई कर देती है।
इसलिए स्काइलर को बहुत गुस्सा आ जाता है और वो घर आ जाती है। जब वॉल्टर घर आता है तो स्काइलर उसे एक जूस देती है और वो डिस्कशन के लिए बैठते हैं। तो स्काइलर उसे पूछती है कि कैसा रही तुम्हें थेरेपी, तो वॉल्टर बोलता है अच्छी थी। स्काइलर मरी के बारे में बोलती है कि उसने जो टियारा उसे दिया था तो वो चोरी का था। वॉल्टर उसे बोलता है कि फैमिली के लिए लोग कुछ भी गलत कर सकते हैं। वॉल्टर स्काइलर से पूछता है अगर मैंने ऐसा कुछ किया तो तुम क्या करोगी। स्काइलर उसे बताती है कि तुम इमेजिन भी नहीं कर, करोगे मैं तुम्हारे साथ क्या करूँगी। नेक्स्ट सीन में वही जगह वॉल्टर जेसी टुको को मिलने जाते हैं। टुको को वो सब मेथ दे देते हैं। तभी टुको बोलता है कि ये बहुत ही बढ़िया है और हम दोनों मिलके बहुत पैसा कमाएंगे। तभी टुको का एक साइडमैन उसे वॉल्टर को बोलता है कि सिर्फ याद रखना कि तुम किसके लिए काम कर रहे हो। टुको को इस बात पर बहुत गुस्सा आ रहा आ जाता है और टुको उसे बहुत मारता है। टुको मार मार कर उसे बेहोश कर देता है और दूसरे आदमी को बोलता है बॉडी कार में रखने के लिए। वॉल्टर और जेसी बहुत घबरा जाते हैं और यही ये सीज़न ख़त्म हो जाता है।